हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम पिछला वाला जो टॉपिक किया था हमने भारत की स्थिति, लोकेशन और इंडिया और उसके पड़ोसी राज्य, ये सब देख रहे थे। तो बीच में ही कुछ छूट गया था जिसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है, भारत का वो कौन सा एकमात्र जिला है जो सर्वाधिक चार राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो भारत का एक ऐसा जिला है, तो आंसर क्या हो जाएगा, सोनभद्र, उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पर किस राज्य की सर्वाधिक जिले हैं? तो उत्तर प्रदेश 75 जिले हैं। भारत की तटीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश और तटरेखा की लंबाई, तो ये इतना इम्पोर्टेंट यहाँ पर जो है नहीं है, तो इसको आगे बढ़ जाते हैं। आगे है मध्य प्रदेश का वो कौन सा जिला है जो गुजरात और राजस्थान की दोनों सीमा को स्पर्श करता है? तो झाबुआ। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो सिंगरौली हो जाएगा। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो बाला बाला घाट जिला। धान का कटोरा किस राज्य के लिए उपनाम? तो छत्तीसगढ़ का धान का कटोरा कहा जाता है। किस उत्तर पूर्वी राज्य को पूर्वी ज्योतिषी का स्थान या प्रयाग ज्योतिषपुर के नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अस-, असोम को, असम को। किस राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है? तो केरल को। चावल का, धान का कटोरा छत्तीसगढ़ और पूर्वी ज्योतिष का स्थान असम और मसालों का बगीचा केरल। किस पूर्वी राज्यों को सात बहनों सेवन सिस्टर की संज्ञा दी गई? तो ये बहुत ही क्या है जाना माना है। अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया, मेघालय हो गया, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। इसमें जो हमारा एट है जिसको हम थम स्टेट बोलते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्किम हो जाएगा। तो इसको शामिल नहीं किया गया। तो क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछा जाएगा, बल्कि किसको शामिल नहीं किया गया, तो ये भी हो सकता है। आगे देखते हैं, चार धाम बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री किस भारतीय राज्य में स्थित हैं? तो ये हो जाएगा उत्तराखंड। उगते हुए सूरज की भूमि अरुणाचल प्रदेश, क्योंकि सबसे पहले जो सूरज निकल के आता है वो अरुणाचल प्रदेश में। ऐसा नहीं है कि सूरज सिर्फ यहीं निकलता है, मतलब उसकी किरण सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है। किस राज्य को पूरब का स्विट्जरलैंड कहा गया है? तो नागालैंड। पूरब का स्विट्जरलैंड नागालैंड। तो यहाँ से याद कर सकते हैं, लैंड और लैंड ये दोनों में ही है नागालैंड।
और स्विट्जरलैंड। आगे है, किस भारतीय राज्य को पाँच नदियों के राज्य वाला बताया गया? तो पंजाब हो जाएगा, पंजाब। किस भारतीय राज्य को सिलिकॉन स्टेट कहा गया? तो कर्नाटक को। भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो बंगलुरु में है, बेंगलुरु में। किस भारतीय राज्य को पहले स्टेट ऑफ मैसूर भी कहा जाता था? तो कर्नाटक को ही कहा जाता था। कोचीन का जुड़वा नगर कौन सा है? तो एर्नाकुलम। भारत का कोहिनूर किस राज्य भारतीय राज्य को कहा जाता है? तो आंध्र प्रदेश। पाट अचल, पाट अचल किस भारतीय राज्य की अवस्थित है? तो झारखंड। असम कितने राज्यों से घिरा हुआ है? तो सात राज्यों से। उत्तर दक्षिण गलियारे किन दो भारतीय शहरों को जोड़ते हैं? तो श्रीनगर और कन्याकुमारी से। उत्तरी पश्चिम पूर्वी पश्चिम गलियारे किन भारतीय शहरों को जोड़ते हैं? पोरबंदर और सिलचर। भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो इनकी संख्या बिल्कुल लेटेस्ट है, आठ है, यानी कि ये बात हो रही है 2023 की। तो ये कितनी संख्या है यूटी की? तो आठ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा लक्षद्वीप, जो द्वीपों में है लक्षद्वीप। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र दिल्ली। भारत का वो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन राज्यों में विभाजित है? तो पुदुचेरी है, यमन आंध्र प्रदेश में, कराईकल तमिलनाडु में, माहे जो है केरल में। तो तीन जगह है, ये एक जगह नहीं है कि इस तरह ये मान लो ये हो गया पांडिचेरी, तो ये सिर्फ इतना ही नहीं है, यहाँ केरल में भी है। केरल में क्या हो गया? माहे हो गया, वहीं तमिलनाडु में भी है और आंध्र प्रदेश में भी है। आगे देखते हैं, भारत का एकमात्र बैरन द्वीप सक्रिय ज्वालामुखी, तो ये है अंडमान निकोबार में। अब यहाँ पे भारत है, उसकी राजधानी है, तो इसको देख लेते हैं। सिक्किम गंगटोक, असम दिसपुर, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, नागालैंड कोहिमा, मणिपुर इम्फाल, त्रिपुरा अगरतला, मिजोरम आइजोल, मेघालय शिलोंग, पश्चिम बंगाल कोलकाता, बिहार पटना, झारखंड रांची। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो यूटी हैं, यू सॉरी जो सेवन सिस्टर हैं, उनको पहले रखा गया है, क्योंकि जो है याद करने में हमको सुविधा हो और एग्ज़ाम में ज़्यादातर यहीं से जो है क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए इनको पहले रखा है और जो बड़े-बड़े स्टेट हैं उनको बाद में रखा है। तो बिहार की पटना सभी को पता रहता है, पश्चिम बंगाल भी लगभग लगभग सभी को पता रहता है, झारखंड की रांची, उड़ीसा की भुवनेश्वर, महाराष्ट्र की मुंबई, कर्नाटक की बेंगलोर, केरल की तिरुवनंतपुरम, तमिलनाडु चेन्नई, आंध्र प्रदेश जो है अमरावती, तीन राजधानियां हैं इसकी, प्रस्तावित अमरावती है, विधायी जो है कुर्नूल है, न्यायिक जो है विशाखापट्टनम है। तो आंध्र प्रदेश इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से। तेलंगाना का हैदराबाद, पहले है, है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की क्या है एक ही राजधानी हुआ करती थी, लेकिन फिर बाद में क्या है उसको वो कर दिया है। गोवा की पणजी, छत्तीसगढ़ की रायपुर, मध्य प्रदेश की भोपाल, गुजरात की गांधीनगर, राजस्थान की जयपुर, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, उत्तराखंड का देहरादून, हरियाणा और पंजाब की एक ही है चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश की शिमला। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर की श्रीनगर ग्रीष्मकाल में और जम्मू जो है सर्दियों में, क्योंकि यहाँ पर क्या है बर्फ़ जम जाती है तो इसलिए ये शिफ्ट हो जाती है जम्मू में सर्दियों में। लद्दाख, लेह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, पोर्ट ब्लेयर, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र नई दिल्ली, दादरा नगर हवेली दमन और दीव दमन, लक्षद्वीप जो है का कवरती, पांडिचेरी की पांडिचेरी, चंडीगढ़ की चंडीगढ़। तो ये हैं कुछ और देख लेते हैं। फ्रांस के अधीन जो था वो पुर्तगाली, फ्रांस के अधीन और पुर्तगालियों के अधीन। तो फ्रांस के अधीन कौन कौन से था? पुदुचेरी, चंद्रनगर। स्वतंत्रता पूर्व ये स्वतंत्र हुए 1954 में, जो कि फ्रांस के अधीन था। चंद्रनगर 1946 में। पुर्तगालों के दमन एंड दीव, गोवा, दादर एंड नगर हवेली। तो ये क्या है, ये सारे ये एक साथ हो गए गोवा और दमन दीव, और ये बाद इन सबसे पहले हुआ था। आगे है मैकमोहन किन दो देशों के बीच गुजरती है? तो मैकमोहन भारत और चीन। रेड क्लिफ सबको पता है भारत एंड पाकिस्तान। डूरंड रेखा किन दो देशों को अलग करती है? भारत और अफगानिस्तान को अलग करती है डूरंड रेखा। अब ये भी इम्पोर्टेंट है कि कौन से प्रमुख चैनल है जल संधियाँ और विभाजक क्षेत्र। तो six degree Great Nicobar Sumatra Indonesia, आठ डिग्री चैनल मालदीव। ऐसे पूछते हैं कि मालदीव जो है कितने डिग्री चैनल पर है, तो आठ डिग्री चैनल। नौ डिग्री चैनल पे मिनिकॉय लक्षद्वीप, दस डिग्री चैनल छोटा अंडमान और निकोबार। ग्रेट चैनल जो है इंदिरा पॉइंट। पाक जल संधि जो है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे श्रीलंका की जगह क्या है पाकिस्तान है, तो पाक जल संधि याद रखना भारत और श्रीलंका के बीच में की गई है। कोको संधि अंडमान और कोको द्वीप यानी कि म्यांमार के बीच की गई थी। आगे कुछ परीक्षा से संबंधित कुछ उपयोगी तथ्य हैं। भारत का प्रादेशिक जल सीमा जो है बारह समुद्री मील तक है, मतलब मान लीजिए ये उसका दक्षिण वाला भाग है जो कि पानी पानी से समुद्रों से घिरा हुआ है। तो यहाँ के जो है बारह तक क्या है, इसकी जल सीमा है। तो बारह तक समुद्री मील तक ये भारत की ही जल सीमा है। आगे अब कहेंगे कि यहाँ इसके बाद इसके बाद वाली सभी की है, किसी एक देश के लिए नहीं है। उसके लिए एक अलग से संगठन है, वहाँ से परमिशन लेनी पड़ती है अगर हम यहाँ पर समुद्र में कुछ उत्खनन या कुछ करवाते हैं ऐसा। आगे है भारत का अन्य क्षेत्र मंडल जो है 200 समुद्री मील तक है। भारत का संलग्न क्षेत्र मंडल 24 समुद्री मील तक है। भारत का औसत समुद्र तल का मापन मापन कहाँ से होता है? तो चेन्नई से होता है। भारत में 21 दिसंबर को सबसे ज़्यादा प्रकाश अवधि कहाँ पर होती है? 21 दिसंबर को तो तिरुवनंतपुरम में होती है, तिरुवनंतपुरम में। फ्रांसीसी वास्तुकार ली कार्बूजियर ने कौन सा शहर डिजाइन किया था? तो चंडीगढ़ को डिजाइन किया था, ये इम्पोर्टेंट है। आगे है उड उडग मंडलम यानी ऊटी में बासा पैटर्न किस प्रकार है? तो सीढ़ीदार नुमा। कोरी क्रीक कहाँ स्थित है? कच्छ के रन में। भारत का कौन सा स्थान विश्व का दूसरा सबसे ठंडा आवासित स्थान है? तो द्रास यानी कि जम्मू एंड कश्मीर। सर क्रीक विवाद जो है भारत एवं पाकिस्तान के मध्य है। 16 दिसंबर 2004 में सुनामी से भारत को कौन सा भाग जो है पूर्णतया सागर में डूब गया था? इंदिरा पॉइंट जो है पिगमेलियन पॉइंट वो डूब गया था। आगे भारत का सूक्ष्मतम स्थान कौन सा है? तो जैसलमेर। भारत पाकिस्तान के मध्य जो है कश्मीर समस्या को लेकर कितनी बार युद्ध हुआ? तो तीन बार। भारत में कहाँ पर सूर्य कभी ऊर्ध्व नहीं होता? तो प्रयागराज उत्तर प्रदेश में। भारत के उपमहाद्वीप में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों द्वारा प्रायः प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? तो कोरोमल कोरोमंडल तट। गिलगिट बल्तिस्तान का प्रादेशिक विवाद किन देशों के बीच है? भारत और पाकिस्तान के मध्य। भारत में भूपत्रकों व सर्वों शीटों का प्रकाशन कहाँ से होता है? देहरादून से। दिल्ली के समीप के देशांतर पर स्थित शहर कौन सा है? तो बेंगलुरु है। दिल्ली के समीप देशांतर पर, मतलब मान लीजिए ये दिल्ली है, उसी के बिल्कुल अगर देखें तो यहाँ पर बंगलूर है। ये एग्ज़ाम में आए हुए पॉइंट हैं, इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है। आगे देखते हैं भारत का प्रथम मानचित्र किसने बनाया था? तो सत्रह सौ सेवनटीन फिफ्टी टू में बनाया था, सत्रह सौ बावन में एन बिले ने। किसने? एन बिले में। तो आई होप आपको ये वीडियो क्या है अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और जिसको भी पीडीएफ चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन में देख सकता है, वहाँ पर आप इसको ले सकते हैं। तो आई होप आपको मज़ा आया होगा पढ़ के। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।